So hey guys, Realme UI का वर्जन 4.0 अपन अपने डिवाइस में सक्सेसफुली फ्लैश कर लिए। बहुत ही ज़्यादा अच्छा custom रोम है, सेम रियलमी के जैसे ही लगता। नए फीचर्स आपको इसमें देखने को मिलते। तो बिना टाइम वेस्ट करे अपन वीडियो को स्टार्ट करेंगे। अबाउट सेक्शन पे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं realme ui का वर्जन 4.0 अपने को देखने को मिल जाता और एंड्रॉइड वर्जन इसमें अपने को 13 देखने को मिल जाता, लेटेस्ट एंड्रॉइड वर्जन है। सिक्योरिटी पैच की बात करेंगे तो फिफ्थ दिसंबर 2022 का सिक्योरिटी पैच मिल जाता, थोड़ा सा पुराना सिक्योरिटी पैच है। वर्जन पे आएंगे तो यहाँ पे कर्नल वर्जन आप चेकआउट कर सकते हैं। डेक्स के का कर्नल इसमें यूज हुआ, बहुत ही ज्यादा अच्छा कर्नल है। और कलर ओएस वर्जन आप चेकआउट कर सकते हैं, 13 अपने को मिल जाता। इसके एनिमेशन में कोई भी अपने को लैग नहीं मिलता, बहुत ही ज्यादा स्मूथ इसके एनिमेशन है। I think so यहाँ पे डिवाइस का डिस्प्ले 120 हर्ट्ज पे सेट है, तो एनिमेशन बहुत ही ज्यादा स्मूथ अपने को मिल जाते। और स्टेटस बार आप इधर चेकआउट कर सकते हैं, रियलमी का ही आपको स्टेटस बार देखने को मिल जाता, बहुत ही तगड़ा स्टेटस बार है। स्टेटस बार में कोई भी लैग आपको देखने को नहीं मिलेगा, बहुत ही स्मूथ स्टेटस बार इधर आपको देखने को मिल जाता। और रिसेंट ऐप आप यहाँ पे चेकआउट कर लो, कुछ इस तरीके से मिल जाते। नीचे आपको क्लियर ऑल का बटन भी देखने को मिल जाता। डायलर इसमें आपको रियलमी का ऑफिशियल डायलर देखने को मिल जाता। यहाँ पे देख सकते हैं एकदम प्रीमियम लुक है इसका। कॉलिंग इंटरफेस की बात करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके का इसका इंटरफेस है। यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग सपोर्टेड है और इधर आपको बहुत सारे कॉलिंग से रिलेटेड ऑप्शंस मिल जाते हैं। ये ऑप्शन मेरे को बहुत अच्छा लगा। यहाँ पे नोट्स का ऑप्शन मिल जाता, डायरेक्टली आप इधर नोट्स को एक्सेस कर सकते हैं। अगर कोई नंबर बोल रहा तो इसको आप इधर नोट कर सकते हैं, कोई भी इंपॉर्टेंट थिंग्स इधर आप नोट कर सकते हैं। और कॉलर का नाम इधर ऑटोमेटिकली रिटर्न रहता। ये फीचर मेरे को बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा। इसके एक्स्ट्रा सेटिंग्स की बात कर लेंगे अपन। वॉलपेपर एंड स्टाइल पे आएंगे तो यहाँ पे बहुत सारे अपने को वॉलपेपर्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे लाइव वॉलपेपर्स भी रहते और स्टैटिक वॉलपेपर्स भी आपको देखने को मिल जाते। सारे वॉलपेपर्स इधर रियलमी के ही है। और यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन मिल जाता, ये वर्क नहीं कर रहा, लेकिन आपको इसके प्रीसेट्स भी देखने को मिल जाते। और यहाँ पे थीम्स का ऑप्शन मिल जाता, थीम स्टोर इसमें बहुत अच्छी तरीके से वर्क करता। और फॉन्ट्स का ऑप्शन मिल जाता, यहाँ पे देख सकते हैं इतने सारे फॉन्ट्स पे आप स्विच कर सकते हैं। आइकॉन्स का ऑप्शन मिल जाता, इधर आप बहुत सारे आइकॉन्स के स्टाइल अप्लाई कर सकते हैं, लाइक ये डिफॉल्ट आइकॉन स्टाइल है। और ये मटेरियल स्टाइल आपको मिल जाता, पेबल का स्टाइल मिल जाता और कस्टम आइकॉन आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। लाइक आइकॉन्स के डिफरेंट डिफरेंट शेप्स इधर आपको मिल जाते हैं और यहाँ पे कॉर्नर को इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं। आइकॉन साइज आप इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं और जो ऐप का नेम लेबल जो रहता उसको भी आप इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं और इधर अप्लाई भी कर ले सकते हैं। क्विक सेटिंग्स पे आएंगे तो यहाँ पे आपको शेप्स मिल जाते हैं, लाइक स्क्वायर, विंडो, रॉम्बस के शेप्स है इधर, जो भी शेप होना है इधर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे क्यूएस पैनल पे देख सकते हैं सेम शेप आ जाता, ये देखने में बहुत प्रीमियम लगता। और इसमें एज लाइटिंग का ऑप्शन मिल जाता, यहाँ पे एज लाइटिंग बहुत अच्छी तरीके से वर्क कर रही। Home screen and lock screen पे आएंगे तो यहाँ पे होम स्क्रीन मोड आप सेट कर सकते हैं, लाइक ऐप ड्रॉर या फिर स्टैंडर्ड मोड पे सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको बहुत सारे सेटिंग्स मिल जाते हैं, एनिमेशन स्पीड फास्ट मीडियम पे सेट कर सकते हैं। ज्यादा डीप में नहीं जाएंगे अपन, वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाती। डिस्प्ले पे आएंगे तो यहाँ पे डार्क मोड और व्हाइट मोड बहुत अच्छी तरीके से वर्क करता। डार्क मोड के इधर आपको डिफरेंट डिफरेंट मोड्स भी मिल जाते हैं, लाइक एनहेंस, मीडियम, जेंटल का ऑप्शन मिल जाता। यहाँ पे मेरे को एनहेंस बहुत अच्छा लगा, ये ज्यादा डार्क रहता और बहुत ही प्रीमियम लुक देता। और बहुत सारे ऑप्शन डिस्प्ले से रिलेटेड आपको मिल जाते। यहाँ पे रिफ्रेश रेट आपको 60 और 120 हर्ट्ज मिल जाता। ऑटो सेलेक्ट के ऑप्शन पे इनेबल कर दिए तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली 60 और 120 के बीच में रिफ्रेश रेट रहता। साउंड एंड वाइब्रेशन पे आएंगे तो यहाँ पे डॉल्बी एटमॉस का ऑप्शन मिल जाता। इसको इनेबल कर देने के बाद साउंड बढ़ जाती। नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार पे आएंगे तो यहाँ पे स्टेटस बार पे देख सकते हैं अपने को बैटरी के स्टाइल्स मिल जाते हैं, वर्टिकल लूप और हॉरिजॉन्टल बैटरी के स्टाइल्स मिल जाते हैं। परसेंटेज को भी इधर अपन इनेबल कर ले सकते हैं। बैटरी पे आ जाएंगे अपन। custom ROM का बैटरी बैकअप एवरेज में बोल सकता हूँ, इसमें मेरे को ड्रेन इशू तो देखने को मिला। यहाँ पे आपको जीटी मोड देखने को मिल जाता, इसको इनेबल कर देने के बाद डिवाइस का परफॉर्मेंस एनहेंस हो जाता। ये ऑप्शन मेरे को पर्सनली बहुत अच्छा लगा। स्पेशल फीचर्स पे आएंगे तो यहाँ पे स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन मिल जाता और यहाँ पे फ्लेक्सिबल विंडोज का ऑप्शन मिलता। ये फ्लोटिंग विंडोज के जैसे ही वर्क करता। और यहाँ पे क्विक रिटर्न का ऑप्शन मिल जाता, क्विक लॉन्च का ऑप्शन मिल जाता, यहाँ पे स्मार्ट स्लाइड बार का ऑप्शन मिलता और ये देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से वर्क करता। इधर आप ऐप्स को एक्सेस कर सकते हो और सेटिंग्स को भी आप इधर एक्सेस कर सकते हैं। सिंपल मोड और ड्राइविंग मोड का ऑप्शन इसमें आपको देखने को मिल जाता। तो यहाँ पे सेटिंग्स बहुत ही ज्यादा अच्छे हैं। सेफ्टी नेट की बात करेंगे तो यहाँ पे safety net by default failed है, इसमें आप बैंकिंग ऐप्स रन नहीं कर सकते, लेकिन आप मैजिक्स का सेटअप कर सकते हैं। इसमें आपको मैजिक्स प्री इंस्टॉल मिलता। रैम मैनेजमेंट की अपन बात कर लेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं रैम मैनेजमेंट फिफ्टी परसेंट है, बहुत ही अच्छा इसमें हम लोग को रैम मैनेजमेंट मिल जाता। डीआरएम इन्फो की बात करेंगे तो यहाँ पे वाइड वन एल वन हम लोग को देखने को मिल जाता। गीकबेंच फाइव के स्कोर्स भी अपन चेकआउट कर लेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं सिंगल कोर फाइव ट्वेंटी एट और मल्टी कोर सेवनटीन इलेवन है। स्कोर्स यहाँ पे बहुत अच्छे हैं। और ये स्टॉक कैमरा इसमें अपने को इनबिल्ट देखने को मिल जाता। ये जी कैम से सिमिलर है। यहाँ पे देख सकते हैं आप वीडियो रिकॉर्डिंग वन जीरो जीरो भी थर्टी एफ पी एस और फोर के थर्टी एफ पी एस पे रिकॉर्ड कर सकते हैं। और इसमें most of the modes working है। सीपीयू थ्रॉटलिंग अपन चेकआउट कर लेंगे। यहाँ पे maximum G P S one lakh forty four thousand, average G P S one lakh forty thousand और minimum G P S one lakh fourteen thousand G P S मिल जाता। तो परफॉर्मेंस बहुत ही ज्यादा अच्छा है, इसके यूआई में कोई भी लैग नहीं है। अपन अब इसमें गेमिंग भी करके देख लेंगे, इसमें अपने को नाइन्टी एफ पी एस अनलॉक मिलता है नहीं और कैसा गेमिंग परफॉर्मेंस मिलता है देख लेंगे अपन। यहाँ पे इसके ग्राफिक्स पे आएंगे तो अब कोई भी अपने को नाइन्टी एफ पी एस अनलॉक नहीं मिलता। फोर्टी एफ पी एस पे अल्ट्रा पे अपन गेमिंग कर ले सकते हैं। एक मैच में खेल के बताता हूँ। गेमिंग परफॉर्मेंस दे सकते हैं, बहुत ही ज्यादा स्मूथ रहता, कोई भी आपको इधर लैग देखने को नहीं मिलता। यहाँ पे स्टेबल फोर्टी एफ पी एस आपको देखने को मिल जाते। इस custom ROM में मेरे को बैटरी का ड्रेन इशू देखने को मिला, लाइट यूज कर रहे तो भी और अगर आप गेमिंग कर रहे तो भी बैटरी बहुत जल्दी ड्रेन होती और कोई भी मेरे को इसमें हीटिंग इशू देखने को नहीं मिला। गेमिंग परफॉर्मेंस रोम का बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पे स्टेबल फोर्टी एफ पी एस रहते हैं, लेकिन अगर आप हॉट ड्रॉप्स ले रहे मैचेस में तो कभी कभी थर्टी फाइव थर्टी सिक्स जाते, लेकिन कोई भी आपको मेजर फ्रेम ड्रॉप देखने को नहीं मिलता। अगर आप अपने Xiaomi के डिवाइस में Realme के मजे लेना चाह रहे तो इस रोम को फ्लैश कर सकते हैं। इसमें आपको सारे Realme के फीचर्स अनलॉक मिल जाते हैं। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अपन ये वीडियो को अब एंड करेंगे। See you in the next video.